हेलो गाईज, वेलकम टू टी वाई जेवर्ट आज हम यहाँ एसू Zenfone Max Pro M1 के 6GB वाले वेरियेंट का कैमरा कमपेरिजन Redmi Note 5 Pro से कर रहे हैं अगर हम यहाँ कैमरा स्पेसिफिकिशन की बात करें तो Zenfone Max Pro M1 में आपको 16 प्लस 5 MP का डूल कैमरा सेट अप मिल रहा है जबकि Redmi Note 5 Pro में आपको 12 प्लस 5 MP का डूल कैमरा सेट अप मिल रहा है लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा ट्विस्ट है दोनों के रेजलूशन में जब आप प्राइमरी कैमरे से इमिजेस कैप्शर करते हैं तो Zenfone Max Pro M1 आपको 16 MP की इमिजेस देता है जबकि Redmi Note 5 Pro आपको 12 MP की इमिजेस देगे रहा है आप देख सकते हैं रेजलूशन में कुछ इस तरह का डिफरेंस है प्राइमरी कैमरे में लेकिन जैसे ही आप प्राइमरी मोड स्विच करते हैं तो Redmi Note 5 Pro में वैसे तो आपको दो आप्शन मिलते हैं लेकिन जब आप हाई रेजलूशन में कैप्शर करते हैं तो ये 12 MP की इमिजेस कैप्शर करता है पोट्रेट मोड में लेकिन Zenfone Max Pro M1 यहाँ पे पोट्रेट मोड में 13 MP की इमिजेस कैप्शर करने लगता है अगर हम यहां primary camera की images की बात करें तो कुछ ऐसी situations थी जहां दोनोंने लगबग similar तरह से images capture करी हैं आप देख सकते detail भी काफी अची capture कर रहे हैं और साथ में color reproduction में भी इतना ज़्यादा difference नहीं है लेकिन हम यह images आगे capture करते चले गए और हमें थोड़ा सा difference create होता नजर आया और यह था color reproduction का आप देख सकते हैं Redmi Note 5 Pro थोड़े saturation level बढ़ाक images capture कर रहा है जब हम इसे Zenfone Max Pro M1 के 6GB वाले variant से compare कर रहे हैं या यह बोल सकते हैं 6GB वाला variant थोड़ी सी fade image capture कर रहा है हमने यहाँ पे continue images capture की उसके बाद अगर हम यहाँ आपको macro shots दिखा हैं तो आप देख सकते हैं macro shots में भी हमें color reproduction का ही difference देखने को मिला details दोनों ही काफी अची capture कर रहे थे अगर मैं हाँ dynamic range balance करने की बात करूँ यानि colors के बीच में exact difference कौन create कर रहा है तो वो Redmi Note 5 Pro है आप देख सकते हैं colors के बीच में exact difference create कर रहा है जबकि Zenfone Max Pro M1 यहाँ पे colors को थोड़ा सा fade करता हुआ नजर आ रहा है इसके अलावा आप देख सकते हैं detail दोनों ही काफी अची capture कर रहे हैं हमने काफी shot लिए काफी अलग-अलग colors के shot लिए और हमें यही difference देखने को मिला यानि की ज़्यादा पंची color ज़्यादा sharp image हमें Redmi Note 5 Pro की दिख रही थी जबकि Zenfone Max Pro M1 की image में आप देख सकते हैं थोड़े से fade color हमें नजर आ रहे थे Redmi Note 5 Pro के मुकाबले Zenfone Max Pro M1 थोड़े से colors को fade करता हुँ नजर आ रहा है जबकि Redmi Note 5 Pro यहाँ ज़्यादा पंची color show कर रहा है अब यह images पुरी तरह आपके preference पर डिपेंड करते हैं कि आपको किसकी images ज़्यादा अची लग रहे हैं तो comment करके ज़रूर बताइए कि आप किसकी images प्रिफर करना यहाँ पसंद करेंगी ऐसे Zenfone Max Pro M1 की 6GB वाले variant से जब हमने green color के साथ yellow color को reproduce किया तो आप देख सकते हैं difference Redmi Note 5 Pro की image में और Zenfone Max Pro M1 की image में इसके बाद हमने footage भी capture करी यही देखने के लिए कि यह exactly क्या हो रहा है अगर हम यहाँ portrait mode की बात करें तो Redmi Note 5 Pro में आपको portrait mode में दो option मिल रहे हैं या तो आप normal बोजिशन से high resolution याना 12 MP की images capture कर सकते हैं या फिर आप 1.51 zoom के साथ low resolution याने 5.6 MP की images capture कर सकते portrait mode में जबकि Zenfone Max Pro M1 में आपको यहाँ पे aperture vary करने का option मिल रहा है याँ कि आप ये decide कर सकते हैं कि आपको background कितना blur रखना है तो कुछ ऐसी situations हमें मिली portrait mode में जहां दोनों ने लगबग similar तरह से images capture करी यहां पे हम Redmi Note 5 Pro के normal mode याने की full resolution वाले portrait mode का use करके images capture कर रहें तो आप देख सकते है color reproduction में ज़्यादा difference हमें देखने को नहीं मिला कुछ situation में लेकिन जैसे जैसे हम आगे images capture करते चले गए हमें दोनों के बीच में difference create होता नजर आया याने आप देख सकते है Redmi Note 5 Pro के normal position से भी ये कुछ saturation level बढ़ा के images capture कर रहा है जब हम इसे Zenfone Max Pro M1 के 6GB वाले variant से compare कर रहें अगर मैं close to natural की बात करूँ तो close to natural Redmi Note 5 Pro color show कर रहा है याने कि जो Zenfone Max Pro M1 है वो colors को कुछ fade करता हुआ नजर आ रहा है जैसा उसने macro shot में किया था और साथ में आपको blur amount में भी difference देखने को मिलेगा क्योंकि Zenfone Max Pro M1 में आपको images capture करते time aperture vary करने का option मिल रहा है याने कि आप ये decide कर सकते कि आपको blur level कितना रखना है background का इसके बाद हम आगे images capture करते चले गए तो आप देख सकते Redmi Note 5 Pro की image comparison wise Zenfone Max Pro M1 के थोड़े warm tone में लग रही याने जो skin का color है आप देख सकते थोड़ा सा warm लग रहा है Redmi Note 5 Pro में जब की Zenfone Max Pro M1 में ये कुछ fade होता नजर आ रहा है तो यहाँ पे आपको comment करकी ये बताना है कि आपको किसकी images ज़्यादा अच्छी लग रही है याने आप किसकी images prefer करना पसंद करेंगे इसके बाद जब हमने 1.5x zoom के साथ याने की low resolution के साथ images capture करी तो आप देख सकते हैं Redmi Note 5 Pro low resolution में कुछ ज़्यादा ही warm tone में images capture करता है याने आप यहाँ पे देख सकते हैं difference को ज़्यादा ही हो गया है अब दोनों के color reproduction में तो 1.5x zoom के साथ जब आप images capture करेंगे तो आपको warm tone में portrait mode capture होता हुआ नजर आएगा comparison wise Zenfone Max Pro M1 आप देख सकते हैं age detection की problem हमें दोनों ही mobile में देखने को नहीं मिली हमने काफी images capture करी और age detection दोनों का ही काफी accurate है और साथ में detail दोनों ही काफी अची capture कर रहे हैं याने दोनों ही काफी अची detail capture कर रहे हैं age detection बहुत accurate है color reproduction का जो difference है वो normal board में ज़्यादा नहीं है लेकिन जैसे आप 1.5x zoom के साथ capture करते हैं Redmi Note 5 Pro से तो color reproduction का difference बढ़ जाता है इसके अलावा अगर हम यह depth of field create करने के algorithm की बात करें तो depth of field create करने का algorithm भी दोनों का लगबग similar हमें लगा याने कि जो object के सामने जितना भी part होता है उसे वो focus कर लेते और background को blur कर देते हैं आप देख सकते हैं दोनों में ही कुछ इसी तरह का algorithm work करता हुआ नजर आ रहा है हमने यहां पर algorithm check करने के लिए different situations, different condition में images capture करी और दोनों ने ही लगबग similar perform किया लेकिन age detection में हमें कुछ situation में ऐसो Zenfone Max Pro M1 में noise देखने को मिली याने आप difference देख सकते हैं कुछ situation में age detection में noise देखने को मिली लेकिन अगर हम यहां overall बोले तो overall दोनों की ही performance age detection और background को blur करने के algorithm में लगबग similar है आपको ज़्यादा difference देखने को नहीं मिलेगा यहां जो difference है वो color reproduction का ही है और जब हमने wide aperture में images capture करी Zenfone Max Pro M1K याने की value को full करके जब हमने images capture करी तो आप background के blur level में different देख सकते हैं यह काफी ज़्यादा blur करने लगा background को लेकिन इस situation में noise भी आपको काफी देखने को मिलेगी याने आप different देख सकते हैं कुछ इस तरह का आ रहा है blur level में और age detection में अब हम यहाँ पर stabilization test perform कर रहे हैं आपको comment करके बताना है क्या 6GB के variant में stabilization का कोई option आया वैसे तो option तो कुछ नहीं आया लेकिन stabilize हो क्या video यह आपको comment करके बताना है जबकि Redmi Note 5 Pro में stabilization का आपको option मिल जाता है याने कि EIS आपको मिल रहा है अगर हम यहाँ front camera की बात करें तो दोनों में ही आपको single front camera मिल रहा है with LED flash लेकिन Redmi Note 5 Pro में आपको 20MP का single camera मिल रहा है जबकि Zenfone Max Pro M1 के 6GB OLA variant में आपको 16MP का front camera मिल रहा है अगर हम यह resolution के difference की बात करें तो आप देख सकते resolution में कुछ इस तरह का difference है इसके अलावा जब हमने इसके normal mode से images capture करी तो दोनों ही काफी अची images capture कर रहे थे कुछ situation में Redmi Note 5 Pro जादा saturation level रख के images capture कर रहा था इसलिए आप color reproduction में difference देख सकते हैं और कुछ situation में दोनों ही काफी अची images capture कर रहे थे सेचिवेशन में Redmi Note 5 Pro वाइट तोन में images capture कर रहा था जबकि Zenfone Max Pro M1 जादा balanced image capture करता हूँ नजर आ रहा है तो ये जादातर images में depth create नहीं कर रहा था ये normal images capture कर रहा था जबकि हमने portrait mode switch करके images capture करी थी यारे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का difference हा रहा था इसके अलावा दोनों ही काफी अची तरह एक दूसरे को टक कर दे रहे हैं front camera में अगर हम यहां artificial या low light condition की बात करें तो artificial और low light condition में भी दोनों ने एक दूसरे को काफी अची तरह टक कर दी है हाला कि आप देख सकते है redmi note 5 pro में white tone का issue हमें देखने को मिलता है front camera में जब हम portrait mode switch करते हैं और वो continue देखने को मिल रहा है इसके अलावा जब हमने extreme low light condition में images capture करी तो आप देख सकते है redmi note 5 pro थोड़ी अची images capture करता हो नजर आ रहा है फिर हमने flash का use करके front camera से image capture करी तो आप देख सकते हैं यहां पे भी redmi note 5 pro ने ज़्याद अची image capture करी है यहां पे 6 gp वाले variant से redmi note 5 pro के front camera को compare कर रहे हैं देखा जाये तो अब 16 MP का front camera आपको Zenfone Max Pro M1 में मिल रहा है और 20 MP का front camera आपको redmi note 5 pro में मिल रहा है अब हम यहां front camera से video footage capture कर रहे हैं और आपको different condition यहने different lighting condition में बताएगे अभी मैं rear camera के सामने हो यहने की mobile के feature हूँ तो sound में किस तरह से difference हा रहा है ज़रूर आप comment करके बताएगे कि अब देख सकते हैं या continuum condition change करते जा रहे हैं यहीं देखाने के लिए कौन जब अच्छे से condition को manage करता है देखा जाते screen पर तोनों ही काभी अच्छी footage capture करता हैं लेकिन Redmi Note का इफूथी screen पर थोड़ी सी brightness label मुझे जादा दिखा रहा है यानि कि थोड़े white tone में footage capture करता हुए नदर आ रहा है बाकी यहां comment करके आपको बताना है कि front camera से कहाँ ज्यादा ची footage capture कर रहा है अब हम यहाँ पर 1080p 30 ऐसी अपने front camera से video footage capture कर रहा है अब हम यहाँ पर आपको condition change करके दिखाएंगे अगर मैं screen की बात करूँ तो पर ज्यादा bright footage मुझे Redmi Note 5 Pro में दिख रही है यह mobile screen की बात अभी हम कर रहा है तो यहाँ पर हम continue condition change करके आपको बताते जाएंगे यहाँ पर कुछ noise भी है तो आप audio के लिए भी comment कीजिए कि audio किस तरह से यह record कर रहे हैं और front camera से video पॉन जादा ची footage record कर रहा है यह भी आप comment करके जरूर बताएंगे आप देखकते हैं अब हम extreme low light situation में आ चुके हैं यहाँ पर बहुत ज़दा dark हो चुका है अगर हम यहाँ artificial lighting condition की बात करें तो artificial lighting condition में result थोड़ा mix रहा तो आप देख सकते हैं कुछ ऐसी situations है में मिली जहाँ Redmi Note 5 Pro ने ज़्यादा detail capture करी और कुछ ऐसी situations मिली जहाँ Zenfone Max Pro M1 ने detail ज़्यादा capture करी ओवराल देखा जाए तो ओवराल दोनों ही artificial lighting condition में काफी अच्छा color reproduce कर रहे हैं accurate color reproduce कर रहे हैं condition को justify कर रहे हैं और साथ में portrait mode में age detection भी बहुत अच्छा है और images में detail भी काफी capture कर रहे हैं यानि यह बोल सकते कि artificial lighting condition में दोनों ने एक दूसरे को काफी अच्छी तरह टक कर दी है फिर हम आगे images capture करते चलेगा इसके बाद अगर हम यह low light condition की बात करें तो low light condition में आप देख सकते हैं Redmi Note 5 Pro और Zenfone Max Pro M1 दोनों ही उतनी अच्छी images capture नहीं कर पा रहे थे लेकिन अगर comparison wise देखें तो आप देख सकते Redmi Note 5 Pro की image में थोड़े से colors आपको देखने को मिलेंगे जबकि Zenfone Max Pro M1 की image में थोड़े colors fade होते नजर आ रहे हैं इसके अलावा जब हमने flash का use करके images capture करी तो Zenfone Max Pro M1 में इस skin कुछ yellow tone में capture होती नजर आई जबकि Redmi Note 5 Pro flash mode में ज्यादा balanced image capture कर रहा था overall देखा जाये तो overall ये एक mix result रहा जहां दोनों नहीं कफी अच्छा perform कि artificial और low light condition में अब हम यहाँ पे 1080p 30fps में ही artificial lighting condition में footage capture कर रहे हैं और आपको दोनों की बीच में क्या exact difference है वो बता रहे हैं अगर मैं stabilization की बात करूं तो screen पर तो stabilization दोनों में ही नहीं देख रहा है लेकिन Redmi Note 5 Pro में आपको stabilization का option मिल रहा है तो comment करके जरूर बताईए कि किसकी footage ज्यादा stabilized है कि 6GB के variant में आपको कुछ stabilization देख रहा है और artificial lighting condition में किस तरह से ये perform कर रहे है अब हम यहाँ extreme low light condition में video capture कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं दोनों ही उतनी अच्छी footage तो capture नहीं कर पा रहे हैं यानि retail उतनी अच्छी capture नहीं कर पा रहे हैं लेकिन comment करके आप जरूर बताईए कि देख सकते हैं यहाँ पे हम condition change करके आपको footage शो कर रहे हैं दोनों में ही हम 1080p 30fps में ही footage capture कर रहे हैं तो अगर हम यहाँ difference की बात करें तो user interface में Redmi Note 5 Pro जादा आगे हैं साथ में Redmi Note 5 Pro में आपको time lapse और slow motion का option मिल रहा है जबकि Zenfone Max Pro M1 में आपको 4K DCI तक का option मिल रहा है कि दोनों में से किस ने ज्यादा अच्छा perform किया अगर आपको यह video अच्छा लगाओ तो जरूर लाइक किजिए, share किजिए, subscribe किजिए and thank you for watching TYJ World